Hello friends, welcome to Learn Services, this is Ramsoni. आज हम डिस्कस करेंगे बेसिकली एक बहुत ही इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट के बारे में, और ये है धन निकासी का सिद्धांत। इसे बोलते हैं ड्रेन थ्योरी, इसे अंग्रेजी में बोलते हैं Drain of Wealth. और ये कॉन्सेप्ट दिया था Dada Bhai Naoroji साहब ने। इस कॉन्सेप्ट के बारे में बात करेंगे, बेसिकली कॉन्सेप्ट है क्या, और Dada Bhai Naoroji साहब के बारे में थोड़ी बात करेंगे। Let's talk about this one. Well, तो Dada Bhai Naoroji साहब की बात करें तो इनको बेसिकली हम बोलते हैं grand old man, grand old man of Indian nationalism. ये तो आप जानते हैं, इस नाम से इनको जाना जाता है। इसके अलावा इनके बारे में यदि आप जानें तो बॉम्बे म्यूनिसिपल कॉर्पोरेशन और साथ में टाउन काउंसिल में ये चुने गए 1870s के दौर में, 1870 के दौर में इनको यहाँ पे चुना गया। इसके अलावा ये ब्रिटिश पार्लियामेंट में 1892 में चुने गए और साथ में उन्होंने कई सारे ऑर्गेनाइजेशन का फॉर्मेशन किया, जैसे इंडिया सोसाइटी की बात करें 1865 में फॉर्मेशन किया, ईस्ट इंडिया एसोसिएशन का फॉर्मेशन किया 1866 में, कहाँ पे, लंदन में। तो ऐसी कई सारी चीज़ों का फॉर्मेशन उन्होंने किया। ये हैं Dada Bhai Naoroji. इसके अलावा यदि बात करें भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस, इंडियन नेशनल कांग्रेस की बात करें तो इसमें तीन बार राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रेसिडेंट भी चुने गए, जिसका फॉर्मेशन 1885 में हुआ था, आपको याद होगा। 1885 में ए ओ ह्यूम ने इसका फॉर्मेशन किया था, कहाँ पर, बॉम्बे में। और इसके बाद यहाँ पर इसके पहले अधिवेशन में 72 डेलीगेट्स आए थे, जहाँ पर आपको याद होगा कि डब्ल्यू सी बनर्जी ने उसके पहले अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। एनीवे, अब यहाँ पे पॉइंट ये बनता है कि इनका कंट्रीब्यूशन स्पेशली नेशनलिज्म में तो है ही, लेकिन साथ में इनकी एक किताब बड़ी अच्छी इंपॉर्टेंट है, poverty and un British rule of India. ये बेसिकली किताब छपी थी 1901 में। इस किताब में एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ बताई गई थी जो उस समय तक किसी को पता ही नहीं थी, और वो है Drain of Wealth. अब Drain of Wealth का कॉन्सेप्ट आप सिंपल समझिए, यदि मैं आपको एक सिंपल लैंग्वेज समझाऊं तो Drain of Wealth का मतलब ये था कि यहाँ पर हमारे देश में या किसी भी कंट्री में यदि आप देखें तो यदि किसी भी देश में रॉ मटेरियल, मतलब जो कच्चा पदार्थ है, रॉ मटेरियल वो यदि वो कोई भी कंट्री आपके देश से ले जाए लगातार तरीके से और आपके देश में फिनिश्ड गुड, मतलब जो बना बनाया प्रोडक्ट है वो आपको सप्लाई करे, तो इससे आपके देश में वैसे ही धन निकासी की प्रॉब्लम हो जाती है। इसके अलावा हमारे देश में टैक्स वगैरह लगता था, ये टैक्स का जो पैसा है वो हमारे देश के डेवलपमेंट में लगना चाहिए। ये डेवलपमेंट में लगने के बजाय ये वापस से अपने देश में ले जाया करते थे और वहां पे खर्च करते थे। तो एक प्रकार से ये भी धन निकासी का एक बहुत ही बड़ा रीजन था बेसिकली। तो आप समझ सकते हैं कि रॉ मटेरियल हमारे देश से ले जाएं और यहाँ पर फिनिश गुड सप्लाई करें। जैसे अंग्रेजों की बात करें तो हमारे देश से वो कॉटन ले जाया करते थे और वहां से बना बनाया प्रोडक्ट, बना बनाया कपड़ा लेके आया करते थे। आप बोलोगे उनका कपड़ा हम क्यों लें, हमारे देश में कपड़ा खुद बनता था। वेल देखिए, बना सकते हैं, बिल्कुल सही बात है, लेकिन फिनिश्ड गुड उस समय अंग्रेज ब्रिटेन में काफ़ी सस्ता बनने लग गया था, क्योंकि वहाँ पे इंडस्ट्रियलाइजेशन हुआ था, वहाँ पे कपड़े बनाने के लिए मशीनों का इस्तेमाल किया था। लेकिन हमारे देश में उस समय भी हैंडीक्राफ्ट होता था, मतलब हथकरघा होता था और चरखे से बेसिकली बनाया था, आप लोगों ने देखा होगा चरखा शायद। तो बेसिकली उसको बनाने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगता था और एक्सपेंसिव होता था। तो इसी कारण क्या है, हमारे इंडियन गुड्स जो हैं वो बहुत ही जल्दी जो ब्रिटिश गुड्स हैं उसे रिप्लेस हो गए थे, मतलब ब्रिटिश जो कपड़े हैं वो लोग खरीदने लग गए थे और भारत के जो कपड़े हैं उसकी बिक्री कम हो गई थी। हालांकि जो स्वदेशी आंदोलन आपने देखा है, वो स्वदेशी आंदोलन भी इसी की तरफ एक कदम था, जहां पे जो हमारे देश के जो राजनेता थे उन्होंने डिसाइड किया कि जब तक हम लोग स्वदेशी वस्तुओं का इस्तेमाल नहीं करेंगे तब तक हमारे देश की जो अर्थव्यवस्था है वो और भी कमज़ोर होने लग जाएगी। एनीवे, तो ये पॉइंट यहाँ पर रहा धन निकासी के बारे में। स्पेशली टैक्स जो हमारे देश में कलेक्ट होता था वो टैक्स हमारे देश में खर्च करने की बजाय ये लोग ये टैक्स ले आते थे अंग्रेज ब्रिटेन में और वहाँ पे खर्च करते थे। तो नौरोजी साहब ने यहाँ पर कॉन्सेप्ट दिया कि हमारे देश में देखा जाए ऑन एवरेज 13 मिलियन पाउंड्स इतना सामान जो है हमारे देश से ब्रिटेन में हर साल जाया करता था 1835 से लेकर 1872 के बीच में, और कोई उसका रिटर्न नहीं था। सोचिए 13 मिलियन पाउंड हमारे देश से खर्च हुआ, हमारे देश से पैसा ब्रिटेन में गया और वो पैसे का हमारे देश में कोई भी हिसाब नहीं है। मतलब इतना पैसा हमारे देश से चला गया। मतलब जो टैक्स होता है, देखिए टैक्स लगाने का पर्पस क्या होता है, टैक्स का मतलब ऐसा नहीं होता कि वो वसूली है, टैक्स का मतलब होता है कि वो टैक्स का पैसा हमारे देश में ही खर्च होगा। जैसे मान लीजिए आप टैक्स पे करते हैं, चाहे वो डायरेक्ट टैक्स हो चाहे इनडायरेक्ट टैक्स हो, लेकिन वो टैक्स का पैसा देश में खर्च होना चाहिए। लेकिन अंग्रेजों ने क्या किया, इसको यहाँ खर्च करने के बजाय वो अपने देश में ले जाया करते थे और ये डाटा दिया इन्होंने थर्टीन मिलियन पाउंड्स। अब यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें लिखी हुई हैं कि यहाँ पर जो ब्रिटेन में कंपनी के जो लोग रहते हैं उन्हीं के लिए खर्च करते थे और पूरा उसका इंटरेस्ट भी उनको मिलता था। जैसे रेलवे है, पेंशन है, बहुत सारी चीज़ें जो वहाँ पे मिलता था। कुल मिला के अंग्रेज़ों के लिए सारी फैसिलिटी क्रिएट की थी, लेकिन इंडियंस का सारा पैसा वहाँ चला गया। यदि कोई वार है, युद्ध में खर्चा हुआ है, तो उस युद्ध के खर्चे का बेसिकली वहन इसे किया था। मतलब देश से पैसा खर्च करने के बजाय आप युद्ध में पैसे खर्च करने लग जाओ तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा करप्शन हुआ और भारत का पैसा जो है ब्रिटेन में चला गया, तो बहुत सारे तरीके से चला गया। तो यहाँ पर ड्रेन ऑफ वेल्थ की जो फिलॉसफी थी यहाँ पर Dada Bhai Naoroji साहब ने प्रोपाउंड किया और फाइनली हमारे समझ में आया कि हाँ हमारे देश से पैसा निकल रहा है, वरना लोगों को पता भी नहीं था कि हमारे देश से पैसा निकल रहा है और हम गरीब हो रहे हैं। एनीवे that is the concept. अब यहाँ पे देखा जाए तो यहाँ पर बहुत सारे चार्ज लगाए। नौरोजी साहब ने यहाँ बोला कि हमारे देश को तकरीबन 30 मिलियन पाउंड्स एक साल में इतना लॉस हुआ करता है। एनीवे, ये रहा आपका ड्रेन ऑफ वेल्थ। यदि आपके पास कोई क्वेरीज हैं तो आप नीचे कमेंट जरूर करिएगा और वीडियो कैसा लगा आप नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और यार दोस्तों को शेयर भी कर सकते हैं वीडियो को। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगले डिस्कशन में, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।